नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। Rajasthan Gk को आपको पता है दोस्तों, हम एमसीक्यू के माध्यम से कवर करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपका रिवीजन भी साथ साथ होता रहे। इससे पहले हमने दो वीडियो Rajasthan Gk पे अपलोड कर दिए हैं, अगर आपने नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। बहुत जल्दी दोस्तों मास्टर वीडियो लेकर के आने वाले हैं राजस्थान का, जिसमें कि आपको एक हज़ार क्वेश्चन की वीडियो देखने को मिलेगी, जिसमें कि आपके हिस्ट्री, भूगोल, कल्चर, पॉलिटी वगैरह से राजस्थान के जितने भी टॉपिक बनते हैं सभी से हम क्वेश्चन लेकर के आएंगे। बहुत ही अच्छा वीडियो रहेगा, आप बिल्कुल भी उसको मिस मत कीजिएगा। साथ साथ आप इन वीडियो को भी देखते रहिए ताकि यानी कि डेली Rajasthan Gk से परिचित होते रहें। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की सीरीज को। इसमें हम 50 क्वेश्चन कवर करेंगे, 150 से कवर करेंगे दो टू हंड्रेड क्वेश्चन तक, यानी कि 150 से कवर करेंगे 200 क्वेश्चनों तक। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, गौड़ावड़ पक्षी राजस्थान के किस क्षेत्र में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है दोस्तों पश्चिमी मरुस्थल में, यानी कि डी आंसर यहाँ से ठीक होगा। चलिए देखते हैं अगला 51 क्वेश्चन है हमारा, 151, शेरगढ़ अभ्यारण्य किस जिले में है ना? तो ये है दोस्तों सी आंसर इसका बिल्कुल सही, बारां में है। चलिए 152 क्वेश्चन को देखते हैं, नाहरगढ़ अभ्यारण्य किस जिले में है? तो नाहरगढ़ अभ्यारण्य दोस्तों जयपुर में स्थित है। ये नाहरगढ़ का किला भी काफ़ी विख्यात है। 153 क्वेश्चन को देखते हैं, केवलादेव घाना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों भरतपुर में, यानी कि सी आंसर ठीक होगा। चलिए एक सौ चौवन क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान के किस राष्ट्रीय उद्यान में पक्षियों का संरक्षण किया जाता है? तो ये किया जाता है दोस्तों घना केवलादेव में, यानी घाना केवलादेव में, यानी कि ए आंसर ठीक होगा यहाँ से। 155 क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान में वनों की कमी का प्रमुख कारण क्या है? तो यहाँ है दोस्तों पशुओं द्वारा चराई, यानी कि ये वनों का मुख्य कारण है कम होने का, तो बी आंसर यहाँ से ठीक हो जाएगा। 156 क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान में बोरिलियम उत्पादन दो प्रमुख जिले कौन कौन से हैं? तो ये हैं दोस्तों उदयपुर और जयपुर, यानी कि बी आंसर सही होगा यहाँ से। 157 क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान के किस जिले में प्राकृतिक गैस के बड़े भंडार खोजे गए हैं? तो ये खोजे गए हैं दोस्तों भीलवाड़ा में, ए आंसर ठीक होगा यहाँ से। 158 क्वेश्चन को देखते हैं, निम्न खनिजों में से निम्न खनिजों में किसके लिए राजस्थान को देश में एकाधिकार प्राप्त है? तो ये प्राप्त है दोस्तों सीसा और जस्ते के लिए, है ना। चलिए 159 क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान में सोने की खोज का कार्य किस जिले में प्रगति पर है? अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिए। तो बांसवाड़ा है इसका सही आंसर, बी हो जाएगा। चलिए 160 क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से किसका निर्यात राजस्थान में नहीं किया जाता है, ना? तो किसका नहीं किया जाता है दोस्तों? खाद्यान्न का नहीं किया जाता है, सी आंसर हो जाएगा। चलिए एक सौ इकसठ क्वेश्चन को देखते हैं, वह कौन सा खनिज पत्थर है जो राजस्थान राज्य में सर्वाधिक कुल विक्रय मूल्य अर्जित करता है? तो यह है दोस्तों बालू पत्थर, यानी कि सी आंसर ठीक होगा यहाँ से। 162 क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित जिलों में से कौन से जिले में टंगस्टन के सर्वाधिक भंडार पाए जाते हैं? तो ये नागौर में पाए जाते हैं दोस्तों, डी आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से।
163 क्वेश्चन को देखते हैं। खोदरीवा क्षेत्र जिसके खनन से संबंधित है, है ना, तो खोदरीवा किससे संबंधित है दोस्तों? तांबे के लिए संबंधित है ये, है ना। ए आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए 164 क्वेश्चन को देखते हैं। निम्नलिखित राज्यों में से कौन जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादक करता है ना, उत्पादक राज्य पूछने का मतलब है, तो ये हमारा सही आंसर इसका राजस्थान हो जाएगा, डी आंसर यहाँ से 164 का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 164, राजस्थान का प्रमुख खनिज है, तो राजस्थान का जो प्रमुख खनिज है दोस्तों सीसा और जस्ता है, यानी कि ए आंसर ठीक होगा। एक सौ छियासठ क्वेश्चन को देखते हैं। विश्व का सर्वश्रेष्ठ लिग्नाइट पाया जाता है, तो ये कहाँ से निकाला जाता है दोस्तों? पलाना से निकाला जाता है, यानी कि बी आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है 167, राजस्थान में तांबे की खान कहाँ पर है, है ना, तो कहाँ पर है दोस्तों? ये खेतड़ी में है। इसका सही आंसर हो जाएगा डी वाला। चलिए 168 क्वेश्चन को देखते हैं। घोटारू व मणिहारी का संबंध किससे है? तो घोटारू व मणिहारी का जो संबंध है दोस्तों प्राकृतिक गैस से है, तो यहाँ से बी आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए 169 क्वेश्चन को देखते हैं। राजस्थान का छियानवे प्रतिशत फेल्सपार प्राप्त होता है, तो कहाँ से प्राप्त होता है दोस्तों? ये अजमेर जिले से प्राप्त होता है, यानी कि सी आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए 170 क्वेश्चन को देखते हैं। कांच बालू के उत्पादन में राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो कौन सा स्थान है दोस्तों? दूसरे स्थान पर है राजस्थान इसमें, है ना, डी आंसर ठीक होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 171, मुल्तानी मृदा के उत्पादन में राजस्थान के देश में कौन सा स्थान है, है ना, तो मृदा के उत्पादन में है दोस्तों पहला स्थान, ए आंसर ठीक होगा। 172 क्वेश्चन को देखते हैं। राजस्थान का सर्वश्रेष्ठ संगमरमर कहाँ मिलता है, है ना, तो राजस्थान का सर्वश्रेष्ठ संगमरमर जो मिलता है मकराना से मिलता है। काफ़ी आसान क्वेश्चन है। 173 क्वेश्चन को देखते हैं। राजस्थान में सीसा व जस्ते के सर्वाधिक भंडार स्थित हैं, तो कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये जावर में स्थित है, यानी कि सी आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए 174 क्वेश्चन को देखते हैं। राजस्थान में नमक उत्पादन का मुख्य केंद्र क्या है ना, तो नमक उत्पादन का है दोस्तों सांभर झील, यानी कि ए आंसर ठीक हो जाएगा। 175 क्वेश्चन को देखते हैं। राजस्थान राज्य में जिप्सम के भंडार उन स्थानों में मिलते हैं जहां, इस वाक्य को पूरा कीजिए, है ना, तो प्राचीन नदियों के संगम है, है ना, तो बी आंसर इसको सही करेगा। 176 क्वेश्चन को देखते हैं। राजस्थान राज्य का तांबा उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसका स्थान है दोस्तों दूसरा, डी आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। राजस्थान में अभ्रक की खानें किस जिले में अधिक हैं, है ना, तो किस जिले में है दोस्तों? ये भीलवाड़ा में सबसे ज़्यादा हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं 178, राजस्थान राज्य में सर्वाधिक खनिज भंडार किस खनिज के हैं? तो किसके हैं दोस्तों? रॉक फास्फेट के ज़्यादा हैं। डी आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। 179 क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान में तांबे का विशाल भंडार स्थित है। तो तांबे के विशाल भंडार दोस्तों कहाँ है? अंधेरी क्षेत्र में है, यानी कि बी आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 180, उदयपुर जिले के किस क्षेत्र में तांबे के नए भंडारों का पता लगाया गया है? तो कौन से का लगाया गया दोस्तों? अंजलि क्षेत्र में लगाया गया, यानी कि डी आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए 181 क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से किस खनिज के उत्पादन में राजस्थान का भारत में प्रथम स्थान नहीं है? ध्यान रखना दोस्तों, ये कह रहा है कि नहीं है, है ना, तो आराम से क्वेश्चन को लगाइएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए, तांबे में। अगला क्वेश्चन है 182, राजस्थान के किस जिले में आणविक खनिज यूरेनियम का उत्पादन होता है? तो कहाँ पर होता है दोस्तों? ये बांसवाड़ा में होता है, यानी कि डी आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए 183 क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान में घी या पत्थर का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो ये कहाँ पर होता है दोस्तों? उदयपुर में होता है, यानी कि डी आंसर ठीक हो जाएगा हमारा यहाँ से। चलिए 184 क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान में रेडियो का प्रसारण सर्वप्रथम कहाँ हुआ? तो कहाँ हुआ था दोस्तों? ये जोधपुर से हुआ था, डी आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं 185 क्वेश्चन को, राजस्थान के सबसे निकट कौन सा बंदरगाह है ना? तो सबसे निकट है दोस्तों कांडला बंदरगाह। 186 क्वेश्चन को देखते हैं, धौलपुर पावर परियोजना आधारित होगी, तो किस पर आधारित होगी दोस्तों? ये गैस पर आधारित होगी, बी आंसर ठीक है यहाँ से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 187, राजस्थान में बायोगैस ऊर्जा की बहुत अधिक संभावना है क्योंकि, क्यों कौन संभावना दोस्तों? यहाँ सरसों की भूसी उपलब्ध है, है ना, ए आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए 188 क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान में प्रथम सौर पार्क की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो कहाँ पर की जा रही है दोस्तों? ये बांडला में की जा रही है, यानी कि डी आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं 189, राजस्थान सरकार द्वारा पहली बार सौर ऊर्जा नीति घोषित की गई थी, तो कब की गई थी ये? वर्ष 2011 में, यानी कि ए आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए देखते हैं 190 क्वेश्चन को, प्राकृतिक गैस आधारित शक्ति परियोजना स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये रामगढ़ में स्थित है ना, बी आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए 191 क्वेश्चन को देखते हैं, राणा प्रताप सागर जल विद्युत गृह स्थित है, तो ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों? रावत भाटा में स्थित है, डी आंसर ठीक होगा यहाँ से। क्वेश्चन देखते हैं 192, वह स्थान जिसका आणविक शक्ति उत्पादन से संबंध नहीं है, है ना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों काकी नाडा, यानी कि बी आंसर बिल्कुल ठीक है। 193 क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान में टंगस्टन के भंडार कहाँ मिलते हैं? तो टंगस्टन के ढेर सारे जो भंडार मिलते हैं डेगाना में देखने को मिलते हैं, ये आंसर ठीक हो जाएगा। 194 क्वेश्चन देखते हैं, मोरीजा बनोस क्षेत्र में कौन सा खनिज निकलता है? तो यहाँ से जो निकलता है दोस्तों लोहा निकाला जाता है, यानी कि सी आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए 195 क्वेश्चन को देखते हैं, 195 क्वेश्चन, राजस्थान में लोहे की कौन सी किस्म पाई जाती है ना? तो राजस्थान में लोहे की कौन सी किस्म पाई जाती है दोस्तों? हेमेटाइट टाइप का लोहा पाया जाता है, यानी कि ए आंसर ठीक होगा। चलिए 196 क्वेश्चन को देखते हैं, अंता किस जिले में स्थित है? तो अंता किस जिले में स्थित है दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा बारह, है ना, सी आंसर बिल्कुल ठीक है। 197 क्वेश्चन को देखते हैं, राजस्थान को किस जल विद्युत परियोजना से सर्वाधिक विद्युत प्राप्त होती है? तो कहाँ से होती है दोस्तों? ये ब्यास से होती है, यानी कि ब्यास, बी आंसर बिल्कुल ठीक होगा यहाँ से। चलिए 198 क्वेश्चन को देखते हैं, देश का प्रथम भूमिगत गैस बिजलीघर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों नागौर में, यानी कि डी आंसर यहाँ से बिल्कुल ठीक होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, नहीं 199 क्वेश्चन को देखते हैं, अभी हमारा एक क्वेश्चन और बचा हुआ है। राजस्थान में परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ पर स्थित है, है ना? तो ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों? इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो रावत भाटा हो जाएगा, यानी कि ए वाला। आसान क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं 200, राजस्थान को सर्वाधिक तापीय विद्युत कहाँ से प्राप्त होती है? तो सबसे ज़्यादा जो विद्युत प्राप्त होती है दोस्तों कोटा थर्मल से प्राप्त होती है। तो हमने यहाँ से जो कवर किए दोस्तों 50 क्वेश्चनों को कवर किया। आशा करते हैं दोस्तों ये सीरीज आपको काफ़ी पसंद आ रही होगी। अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और कमेंट्स करके ज़रूर बताया करिए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। बाकी दोस्तों हम बहुत जल्द आपको इसका मास्टर वीडियो भी अपलोड कर देंगे, कल या फिर परसों में आपको इसका मास्टर वीडियो देखने को मिल जाएगा थाउजेंड क्वेश्चन के साथ, या फिर पाँच पाँच सौ के दो वीडियो हम बना के अपलोड कर देंगे, जिससे आपका रिवीजन बहुत अच्छे से हो सके। आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो दोस्तों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आप पेड कोर्स खरीदना चाहते हैं हमारा, यानी कि पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं व्हाट्सएप का, तो उसके लिए नंबर रहेगा दोस्तों सत्तर अस्सी चौदह उन्नीस तैंतीस। यहाँ से आपको दोस्तों डेली करंट की पीडीएफ, हिंदी की पीडीएफ, Rajasthan Gk की पीडीएफ, न्यूज़पेपर, इंग्लिश, हिंदी सब कुछ आपको यहाँ से कंप्लीट मिल सकेगा। तो आप बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी दोस्तों ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।